हेलो फ्रेंड्स विल्कम बैक टू मैं चैनल यह सुबह का फ्लॉउक है मैं सुबह सुबह खाने खाना बनाने की तैयारी कर रही थी और इस्कूल मैं बच्चे को स्कूल भेजना है तो उसका भी खाना मेरे मुझे रेडी करना है तो मैं सब्जी वही बना लेती हूँ, जो सब्जी बनाती हूँ, मैं उसको टिफीन में वही दे देती हूँ तो सबसे पहले मैं दाल चड़ाती हूँ, सब्जी काट लेती हूँ मैंने सबजी काट लिया है दाल भी गल गये है तो मैं उस तरह पक हएक फुज़ है अब मुझे जो भी बरतन मुझे यूज़ करना होगा वो जूठे में पड़े हैं तो मैं उसको भी निकालती जाओंगी कि हाँ एक दो बरतन जो मुझे यूज़ करने हैं तो मैं उसको भी साफ करके यूज़ में ले लूंगी तो मैं दोनों काम साथ ही साथ में करती जाती हूं कि जल्दी काम निपड़ जाए तो मैं हरी मिर्च में खाना बनाती हूँ तो मैं ये निट वाला बैग है तो मैं इसी में हरी मिर्च रखती हूँ जिसरे हरी मिर्च खराब नहीं होती है तो मैं इसी दरा फिर उसको फ्रीज में रख दूँगी दाल पक रही है और सबजी मैं छोपने जा रही हूँ और सबजी भी जहां तक ही मेरी सबजी भी रेडी हो गई है तक ही मेरी सबजी करने के बाद मैं रोड़ी बनाऊंगी Hair franc अन्यक्षा टिफिन पैक करोंगी कि आज जल्दी ईसकी बस आ जाएगे बेटे की बस आ झाएगी है तो बेटे को भ्यभी सिर्डी आ है और हैस्बिन को मैंने भाण है अब मैं योगा करूँगी तो कल मैं कल संडे था कल मैं यो संडे को योगा नहीं करती हूँ क्योंकि संडे में सलोग घर पे जाते हैं तो इसी वज़े से मेरा योगा नहीं हो पाता है तो मैं और भी दिन करती हूँ लगे संडे छोड़ देती हूँ बहुत काम भी होते हैं संडे को इसलिए मैं संडे छोड़ देती हूं कि मैं योगा करने के बाद भी मैं नास्तरा करूंगी मेरी कोशिश रहती है कि जहां तक मैं नियम से योगा कर लूँ लेकि जहां तक कभी-कभी तो छूटी जाता है तो योगा मैंने खतम कर लिया है अब मैं नास्ता करने जा रही हूं तो नास्ता में नास्ता में मैंने बहुत लाइटली चीज लिया है बहुत जादा हैवी नास्ता मैं नहीं करूंगी क्योंकि खाने में और नास्ते में मेरा जादा गैपिंग नहीं होता है तो इसलिए मैं बहुत ही लाइट नास्ता करती हूं अगर मैं हैवी नास्ता ले लूँगी तो फिर खाते समय मेरा पेट मेरे भूक नहीं लगेगा और मैं खाना नहीं कहूंगी इसलिए मैं लाइट नास्ता करती हूं तो अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए तो नास्ता करने के बाद मैं अपने घर का साफ सफाई करूंगी तो अब मैं घर साफ सुत्रा कर लेती हूं सबसे पहले मैं डानिंग टेबल पोच देती हूं डानिंग टेबल पोच देगे बाद मैं सेंटर टेबल पोच हूंगी और टीवी उनिट पोच दूंगी जिसे रोज जो मिटी उड़के आती है वो एक लेयर जम बैट जाती है तो फिर उसी को साफ करना होता है तो गंदा लगना है फिर मैं पीछे का रूम भी क्लीन करने जा रही हूं तो आज मैं पीछे का बैट सिट चेंज करूंगी क्योंकि बहुत गंदे हो गया है तो इस रूम में कोई ज़्यादा रहता नहीं है इसे मेरा बेटा पढ़ता है तो इसलिए मैं बहुत ज़्यादा इस पर ध्यान नहीं देती हूं तो आज मैंने सोचा कि लाओ इसको क्लीन कर दिया जाए तो मैं थोड़ा डस्ट वेस्ट जो है उससे जाड़के और बेट सिट चेंज कर दूंगी तो मैंने बेट सिट चेंज कर दिया है और मैंने भी कपटे चेंज कर ली है मैं लोवर टी शर्ट में थी तो मैंने कुर्टी और सलवार डाल लिया है तो अब मैं अपने कपड़े भी मैंने डाल दिये हैं क्योंकि आज मौसम कुछ अच्छा नहीं है कभी दूप हो जा रहा है तो कभी बादल आ जा रहे हैं तो मैंने कपड़े डाल रखे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल और बाई बाई